सभी भक्तों को नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है भक्तों चलिए जानते हैं क्या होगा आपका राशिफल मेश राशिफल उम्रद्राज लोगों को अपनी सेहत का ध्यान रखने की जरूरत है आर्थिक तौर पर सिर्फ और सिर्फ एक स्रोथ से ही लाब मिलेगा आपको अपना बाकी वक्त बच्चों के संग गुजारना चाहिए चाहे इसके लिए आपको कुछ कास ही क्यों न करना पड़े आपका रुमानी संबंध आज थोड़ी परिशानी में पड़ सकता है साथी की सुस्ती आपके कई कामों पर पानी फेर सकती है उपाय किसी भिखारी व अपंग व्यक्ति को खाना खिलाने से हेल्थ अच्छी रहेगी व्रिश राशिफल सेहत से जुड़ी समस्याएं आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है पैसा अचानक आपके पास एगा जो अपके कर्चों और बिल आदी को समहाल लेगा पारिवारिक सदस्यों से मतभेद कत्म कर आप अपने उद्देशों की पूर्ती आसानी से कर सकते है आपकी मुस्कुराहट आपके प्रिये की नाराजगी दूर करने के लिए सबसे उंदादवा है आपके अंदर नेत्रित्व का गुन और लोगों की जरूरतों को समझने की समवेदन शीलता है अगर आप पुद को अभिव्यत करने पर जोर देंगे तो सफलता आपके कदम चुमेगी आज आप अपने जीवन साथी को सरप्राइज दे सकते हैं अपने सारे कामों को छोड़कर आज आप उनके साथ वक्त बिता सकते हैं आपका जीवन साथी आज पूर्जा और प्रेम से भरपूर है उपाएं इस मंत्र का उच्चारण करें अपनी कुशियों को दूसरों के साथ साजह करना आपकी सेहत को भी बहतर करेगा लेकिन कयाल रखें कि इसे नजरंदास करना बाग में भारी पड़ सकता है जिन लोगों ने किसी अंजान शक्स की सलाह पर कहीं निवेश किया था आज उन्हें उस निवेश से फाइदा होने की पूरी संभावना है आपके प्रियजन खुश हैं और आपको शाम के लिए उनके साथ कोई योजना बनानी चाहिए जाहिर तोर पर रोमांस के लिए परियाक्त मौके हैं लेकिन ऐसा बहुत कम समय के लिए है नए विचार फाइदे मन्द साबित होंगे छात्र छात्राओ को आज अपने काम को कल पर नहीं टालना चाहिए आपको जब भी खाली समय मिले अपने काम को पूरा कर लें ऐसा करना आपके लिए हितकारी है वैवाहिक जीवन में सूखे सर्दीले दौर के बाद आपको धूप नसीब हो सकती है उपाय अपने इश्टदेव की सोने की मूर्ती बना कर घर में स्थापित करके रोजाना पूजा करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा करक राशिफल योग और ध्यान आपको बेडॉल होने से बचाने और मानसिक तोर पर सेहत मंद रखने में मददगार साबित होंगे जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिये आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे ऐसा दिन है जब काम का दबाव कम रहेगा और आप परिवार के साथ समय बिताने का मजा ले पाएंगे प्रेमी को आज आपकी कोई बात चुब सकती है वो आपसे रुठें इससे ही पहले ही अपनी गलती का एहसास कर लें और उन्हें मना लें काम और घर पर दबाव आपको थोड़ा कुछ सैल बना सकता है आपका चुम्बकिय और जिन्दादिल व्यक्तित्व आपको सब के आकर्शन का केंद्र बना देगा पारिवारिक विवादों के कारण आज आपका वैवाहिक जीवन प्रभावित रह सकता है उपायत माता व मौसी का यतोचित आदर करने से नौकरी व बिजनिस में उन्नती होगी सिंह राशिफल सामाजिक मेल जोल से ज्यादा सेहत को प्राथमिक्ता दी जानी चाहिए नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को आज धन की बहुत आवशकता पड़ेगी लेकिन बीते दिनों में किये गए फिजुल खर्च के कारण उनके पास परियाप्त धन नहीं होगा कामकाज में जरूरत से ज्यादा तनाव के चलते परिवार की जरूरतों और इच्छाओं को दरकिनार न करें अपने प्रिये के लिए बदले की भावना से कुछ हासिल नहीं होगा बजाए इसके आपको दिमाग शान्त रखना चाहिए और अपने प्रिये को अपनी सचे जज़बात से परिचित कराना चाहिए बैंकिक छेत्र से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है पदोनती की काफी संभावना है आप अपनी कुशी दुगनी करने के लिए सहकर्मियों से बाट सकते हैं अपने कान से आराम लेकर आज आप कुछ समय अपने जीवन साथी के साथ बिता सकते हैं जीवन साथी के खराब स्वास्थ्य की वजह से आपका कामकाज प्रभावित हो सकता है। उपाई पराईस्त्री के प्रती नजरे साफ रखने से आर्थिक उन्नती होगी। कन्या राशिफल आपको अपनी भावनाओं पर नियंतरन रखने की आवश्चक्ता है। अपने अतिरिक्ट धन को सुरक्षित जगह पर रखिए, जो आने वाले वक्त में आप फिर पा सकें। सबको अपनी महफिल में दावत दें। क्योंकि आपके पास आज अतिरिक्ट उर्जा है, जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए प्रेरित करेगी, कुशी के लिए नए संबंध की प्रतीक्षा करें। लोग आपको अपने बढ़िया काम के लिए कार्यक्षेत्र में पहचानेंगे। प्रिद्यरोग्यों के लिए कॉफी छोड़ने का सही समय है, अब इसका जराभी इस्तमाल दिल पर अतिरिक्ट दबाव डालेगा। आप अच्छा पैसा बना सकते हैं, बशर्ते आप पारमपरिक तौर पर निवेश करें। परिवार की स्थिती आज वैसी नहीं रहेगी जैसा आप सोचते हैं। आज घर में किसी बात को लेकर कला होने की संभावना है, ऐसी स्थिती में खुद पर काबू रखें। आज आप ऐसे इंसान से मिल सकते हैं, जो आपको कुद अपनी जिन्दगी से ज्यादा चाहता होगा। कार्यक्षेत्र में आप खुद को खास महसूस करेंगे, आज इस राशी के कुछ छात्र लेप्टॉप या टीवी पर कोई मुवी देखकर अपना कीन्ती। समय जाया कर सकते हैं, आज आपका वैवाहिक जीवन हनसी खुशी, प्यार और उल्लास का केंद्र बन सकता है। हिस्से में कुछ दिल्चस्प और रोमाचक काम करने के लिए बढ़िया वक्त है। संभव है, आज आप अपने प्रिये को टौफी और कौकलेट वगह रह दें। भले ही छोटी मोटी बाधाओं का सामना करना पड़े, लेकिन कुल मिलाकर यह दिन कई उपलबधिया दे सकत है, उन सहकर्मियों का कास ध्यान रखें, जो उम्मीद के मुताबिक चीज न मिलने पर जल्दी ही बुरा मान जाते हैं। आपके हंसने हंसाने का अंदाज आपकी सबसे बड़ी पूजी साबित होगा, आपका जीवन साथी आपकी बहुत तारीफ करेगा और आप पर बहुत सने उढ़े लेगा। इस से उनका अकेलेपन का एहसास अपने आप कत्म हो जाएगा। हमारी जिन्दगी का क्या फाइदा? अगर हम एक दूसरे का जीवन आसान न बना सकें। आप इस दिन को अपनी जिन्दगी में कभी नहीं भूलेंगे। अगर आप प्यार में डूबने के मौके को आज यू पिंग मौल में जा सकते हैं। व्यवाहिक जीवन में कई उतार चढ़ाव के बाद एक दूसरे के प्यार को सराहने का यह सही दिन है। उपाय केले के पेड की पूजा करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपको धन से ज्यादा उनकी सेहत की चिंता करनी चाहिए। आपको अपनी भावनाओं को नियंतरित करने में कठिनाई होगी। लेकिन आसपास के लोगों से जगडा न करे नहीं तो आप अकेले रह जाएंगे। कुरानी यादों को जेहन में जिन्दा कर दोस्ती को फिर से तरोताजा करने का वक्त है। दफ्तर में सने का माहौल बना रहेगा। खाली वक्त आज व्यर्थ की बहसों में खराब हो सकता है जिससे दिन के अंत में आपको खिनता होगी। आज के दिन आपके और आपके जीवन साथी के लिए गहरी आत्मियता पूर्ण बाते का सही समय है। उपाय सुगंधित चीजों का प्रयोग करने से स्वास्थ्य लाब होगा। कुम्भराशिफल आपकी सबसे बड़ी पूजी आपकी हंसने हंसाने की शैली है। अपनी बीमारी को ठीक करने के लिए इसका उप्योग करके देखें। कर्चों में हुई अप्रध्याशित बढ़ोत्तरी आपके मन की शांती को भं करेगी जितना आपने सोचा था। आपका भाई उससे ज्यादा मददगार साबित होगा। अगर आपको लगता है कि आपका लवमेट आपकी बातों को समझ नहीं पाता तो आज उनके साथ वक्त बिताएं और अपनी बातों को सपश्टता के साथ उनके सामने रखें। आपके आत्म विश्वास में वृध्धी हो रहा है और तरक्की साफ नजर आ रही है। खाली वक्त में कोई पुस्तक पड़ सकते हैं, हाला कि आपके घर के बाकी सदस्य आपकी एकागरता को भं कर सकते हैं, वैवाहिक जीवन में सुखे सर्दीले दौर के बाद आपको रूप नसीब हो सकती है। दोस्त की मदद से आज कुछ करोबारियों को अच्छा खासा धन लाब होने की संभावना है। यह धन आपकी कई परेशानियों को दूर कर सकता है, दोस्त मददगार और सहयोगी रहेंगे। कोई अच्छी खबर या जीवन साथी प्रिय से मिला कोई संदेश आपके उत्सा को दोगुना कर देगा। कामकाज के मामलों को सुलजाने के लिए अपनी होश्यारी और प्रभाव का इस्तमाल करें। जिन लोगों के घरवाले शिकायत करते हैं कि वो घरवालों को परियाप्त समय नहीं देते, वो आज घरवालों को समय देने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन एन वक्त पर किसी काम के आने की वजह से ऐसा नहीं हो पाएगा। मुम्किन है कि आपके मातापिता आपके जीवन साथी को कुछ शांदार आशिरवाद दें। जिसके चलते आपके वैवाहिक जीवन में और निखार आएगा। उपाएग बेसन की मिठाई, बेसन की कोई तली खाने की चीज, सोहन पापडी बेसन का हलवा गरीबों में बाटने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।